दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हो कि options ट्रेड के अंदर पैसा इजीली कैसे डबल हो सकता है, वो भी इंट्राडे के अंदर, तो आज की वीडियो में एक सिंपल सी ट्रिक आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। काफ़ी लोग ये पूछेंगे कि भाई पैसा डबल होता है तो आप क्यों नहीं कर लेते, तो वो मैंने लाइव ट्रेड करके दिखाया, वो वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और तीसरी चीज़ दोस्तों इसके अंदर ये है कि आपको कॉन्फिडेंस देना चाहता हूँ कि मार्केट के अंदर जब भी आप बड़ा पैसा बनाते हो ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप मार्केट में पैसा खोते नहीं हो। जितना बड़ा पैसा बनाने की तरफ जाओगे तो उतना ही बड़ा रिस्क आपके लिए होगा। तो कभी-कभी आपको बड़ा पैसा मिलेगा, कभी-कभी बड़ा पैसा आपका जाएगा, लेकिन आपका डिसिप्लिन, आपका मैनेजमेंट ही आपको end of the day profit देकर जाता है। और डबल पैसा कमाने का मतलब ये नहीं कि हर बार डबल ही होगा, कभी तो नुकसान भी होगा। तो ये सारे रिस्क मैनेजमेंट साथ में लेके चलने हैं। लेकिन आज की वीडियो में जो चीज़ समझाने वाला हूँ बहुत ही लॉजिकल है, बहुत प्रैक्टिकल है और एक बार सीखेंगे तो आपको लाइफ टाइम काम आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं। दस से पंद्रह मिनट आपको देने हैं और इस चीज़ को आप अच्छे से समझ जाएंगे। चलिए समझते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. तो यहाँ पर देखिए मैंने एक लाइव ट्रेड लिए हुए, कुछ आपको प्रॉफिट्स भी दिखाई दे रहे होंगे। ये जो मेरा अकाउंट है ये एक्सपेरिमेंटल अकाउंट है, इसके अंदर मैं तकरीबन दस लाख के आसपास रखता हूँ और दस लाख रुपए के आसपास से मैं ट्रेड करने की आ, मतलब अलग-अलग स्ट्रेटजीज जो है वो लाइव करके उसको देखना क्या रिजल्ट आ रहा है, फ्यूचर टेस्ट करना, वो हम इस अकाउंट के अंदर करते हैं। तो ये इसके अंदर फंड रहता है जिसको हम रेगुलर बेसिस पे कहीं ना कहीं कोई ना कोई नई नई स्ट्रेटजीज के अंदर इंप्लीमेंट करते रहते हैं। तो फिलहाल हम चलते हैं अपने ट्रेड की तरफ। ये वाला ट्रेड था, इस ट्रेड में देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर पूरा यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि चालीस शेयर यानी एक लॉट था चालीस शेयर का, यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको कितने पे खरीदा गया है। बाय था इसका सेवेंटी सेवन रुपीज़ पे, बाय एवरेज सेवेंटी सेवन पे खरीदा, सेल कर दिया मैंने एक सौ पच्चीस पर। और ये जो ट्रेड है डेढ़ सौ रुपये तक गया था इजीली, और एक बार नहीं टच करा, बहुत बार टच करा, ठीक है। तो कहीं भी कभी भी टॉप पे तो नहीं बेच पाओगे, कहीं ना कहीं पहले बेचोगे। दूसरा ये जो एंट्री थी मेरी थोड़ी लेट हो गई क्योंकि मैं वॉच कर रहा था मार्केट को, थोड़ा सा मैं पाँच मिनट के लिए इधर उधर गया, उतनी देर में अपॉर्चुनिटी आ गई, तो ये दस पंद्रह रुपये और सस्ता मिलता, तो ईजिली मतलब ईजिली डबल था। मुश्किल से हार्डली पंद्रह मिनट लगे थे इस ट्रेड में, दस से पंद्रह मिनट के अंदर ये पैसा बन गया था, ठीक है। तो बाय अमाउंट था तीन हज़ार रुपये, सेल अमाउंट था लगभग पाँच हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये के आसपास मोटे मोटे बच गए। तो ये टोटल प्रॉफिट था। लाइव ट्रेड लिया गया है आज ही के दिन। और ये ट्रेड कब लिया गया है? ये ट्रेड लिया है एक्सपायरी वाले दिन। आप कहेंगे आज तो एक्सपायरी नहीं है। जी हाँ, एक्सपायरी है। ट्यूसडे को निफ्टी फाइनेंस की एक्सपायरी होती है। जो लोग नहीं जानते समझ लीजिए, निफ्टी फाइनेंस ट्यूसडे के दिन एक्सपायर्ड होता है। वहां पर आप ये ट्रेड लेकर के इस तरीके की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। ये जो दोस्तों स्ट्रेटेजी है, देखिए मैं इसको आगे समझाने से पहले आपको बता देता हूं कि किस तरीके से इंप्लीमेंट आपको करनी होती है, उसको एक बार समझ लीजिए। उसके बाद मैं थोड़ा सा लॉजिक समझाऊंगा इसका। तो मैं सबसे पहले वो कॉन्ट्रैक्ट निकालता हूँ, यही वाला कॉन्ट्रैक्ट है हमारा, ठीक है ना। तो इसकी ऑप्शन डिटेल्स निकालते हैं, इसका चार्ट ओपन कर लेते हैं। ये हमारे पास आ गया डिटेल्ड चार्ट, ठीक है। ये दिख रहा है बड़ा कॉम्प्लिकेटेड, दो मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगाया हुआ है, लेकिन मैं हर बार दो मिनट नहीं कैप्चर करता हूँ, ध्यान रखिएगा। तो ये है हमारा चार्ट, थोड़ा सा इसको करते हैं बड़ा ताकि हमारे व्यूअर्स देख पाए। ये ठीक है, ये हमारा चार्ट। तो क्या हो रहा है इस ट्रेड के अंदर, मैंने हमेशा कहा है एक्सपायरी वाले दिन या एक्सपायरी वाले दिन से एक दिन पहले आप options देखिए एट द मनी के, एट द मनी के options देखिए, क्योंकि उस समय क्या होता है प्रीमियम आपके काफी कम हो गए होते हैं, गामा इंपैक्ट बहुत ज्यादा होता है। अगर मार्केट आपके फेवर में गया तो बड़ा प्रॉफिट बन सकता है। तो इस दिन क्या होता है, प्रीमियम मैंने बोला काफी कम होते हैं एक्सपायरी वाले दिन या एक्सपायरी से एक दिन पहले। आज निफ्टी फाइनेंस की एक्सपायरी थी, कंसीडर कर सकते हैं। वीरवार को निफ्टी बैंक निफ्टी की एक्सपायरी होती है, कंसीडर कर सकते हैं। अब यहां पर देखिए क्या हो रहा है, पूरे दिन मार्केट एक रेंज में बना हुआ था। सुबह की तरफ एक मूवमेंट आई थी, उसके बाद एक रेंज फॉर्म्ड हो गई थी मार्केट में। अब वो ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, तो आपको वेट करना है कि रेंज कहाँ ब्रेक होती है। तो देखिए साढ़े ग्यारह बजे, लगभग बारह बजे के आसपास, साढ़े ग्यारह, ग्यारह पैंतालीस के आसपास एक कैंडल फॉर्म्ड होती है। अब इस कैंडल को देखिए किस तरीके से फॉर्म्ड हुई, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल फॉर्म्ड हुई, बन गई, और एक कैंडल फॉर्म्ड होने के बाद कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रही है। ठीक है, जब ये कैंडल फॉर्म्ड हो गई, जब ये कैंडल बन गई, तो इसने ये अपनी एक पुरानी रेंज ब्रेक कर दी। अब ये रेंज ब्रेक कर दी तो ये 75 के आसपास इसने क्लोजिंग दी हाई की। चला कहां से था, तकरीबन 50 से, राउंड फिगर में कह रहा हूं, एग्जैक्ट नहीं, 50 से चला था, 75 तक ऊपर गया। तो आप क्या कर सकते थे, एक 25 रुपए का आपको स्टॉप लॉस रखना था, 25 रुपीज का, दैट्स इट. ये 25 रुपए का, यानी 50 रुपए के नीचे, थोड़ा सा नीचे आप रख लेते, 25-30 रुपए का स्टॉप लॉस आप रख लेते। अब इससे क्या हुआ, 25-30 रुपए का आपका स्टॉप लॉस आ गया, ठीक है, मुश्किल से कितना, 1000 रुपए का नुकसान, 40 का लॉट है। और मार्केट देखिए अगले ही तकरीबन 5 मिनट के अंदर मेरा प्रॉफिट आ गया था। मैंने यहां कहीं इसको निकाल दिया था, क्यों? क्योंकि एक रेड कैंडल फॉर्म्ड हो गई थी। तो हमेशा ध्यान रखिए options buying के अंदर क्या होता है, जितनी जल्दी आपको प्रॉफिट आता है ना उतनी जल्दी आपका प्रॉफिट चले भी जाता है। अगर आप होल्ड कर भी रहे हो तो एक स्ट्रेटेजी के साथ होल्ड करिए, अदरवाइज प्रॉफिट बुकिंग की थोड़ी सी आपको जल्दी करनी पड़ेगी, क्योंकि कई बार रिवर्स मारता है तो पूरा प्रॉफिट ले जाता है। तो मैंने कहीं 125 के आसपास इसको निकाल दिया, लेकिन वो 150 का हाई मारा और फिर नीचे आया, फिर हाई मारा, कुछ इस तरीके से पूरे दिन चला है। अगर मैं आपको और दिखाऊं, ये देखिए, ये चार्ट देखिए, देखिए किस तरीके से फिर वापस नीचे आया, फिर ऊपर की तरफ हाई मारा, देखिए 150 के आसपास वापस हाई मार रहा है। जो मॉर्निंग में कैंडल बनी थी, ये वाली जो कैंडल बनी है, ये वाली जो कैंडल जिसने रेंज ब्रेक करा है, इस कैंडल को देखिए, इसका लो ब्रेक नहीं कर पाया मार्केट पूरे दिन, पूरे दिन इसके लो को ब्रेक ही नहीं कर पाया। तो ये दोस्तों फायदा होता है एक्सपायरी वाले दिन का और एक्सपायरी वाले एक दिन पहले, क्योंकि इसमें प्रीमियम काफी लो हो गए होते हैं। अब इसका लॉजिक समझिए होता क्या है। अब मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ताकि आपको समझ में आए। पहली चीज तो आपको एक रेंज देखनी है, एक रेंज ब्रेक होगी तब ट्रेड लेना है, चाहे ऊपर की तरफ हो चाहे नीचे की तरफ हो। अगर नीचे की तरफ रेंज ब्रेक हो रही है तो आपको पुट लेके चलना है, अदरवाइज कॉल लेके चलना है एट द मनी का। बहुत ही जल्दी आपके डबल होते हुए दिखाई देंगे वो। अब इसमें एक लॉजिक समझिए होता क्या है मार्केट में। एक्सपायरी वाले दिन के एग्जांपल दिखा रहा हूं। एक्सपायरी वाले दिन होता क्या है मार्केट में, एट द मनी पे आप कोई ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि निफ्टी है 19,000 का, निफ्टी, बैंक निफ्टी कुछ पे भी ट्रेड ले सकते हैं। मान लेते हैं निफ्टी है उन्नीस हज़ार का, अब एट द मनी का प्रीमियम कितना चल रहा होगा, लगभग चालीस पचास रुपए, मान लेते हैं पचास रुपए का प्रीमियम चल रहा है, ठीक है। अब उन्नीस हज़ार का है, मार्केट के अंदर इंस्टेंट मूवमेंट आ रही है, निफ्टी भाग रहा है पचास सौ रुपये इंस्टेंट भाग रहा है, चाहे ऊपर भाग रहा है चाहे नीचे भाग रहा है। मान लेते हैं सौ रुपये ऊपर भाग रहा है या सौ रुपये नीचे भाग रहा है, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ ऊपर या हंड्रेड रुपीज़ नीचे। तो इस कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस क्या था, पचास रुपये। अगर हंड्रेड रुपीज़ भाग रहा है तो ये कॉन्ट्रैक्ट सीधा एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये का हो जाएगा। सौ रुपये तो इसके अंदर क्या आ गए, मनी ही आ गई इसके अंदर, मनी ने ही आ गया, समझ रहे हैं। ये तो सिर्फ हवा में होता है, प्रीमियम क्या होता है ऑप्शन का, हवा में होता है। लेकिन जैसे आप इन द मनी आते हैं कॉन्ट्रैक्ट में, उतना आपका एक्चुअल पैसा मिलता है। तो अगर पचास सौ की, पचास सत्तर रुपए की भी मूवमेंट मिल जाए ना इसमें, तब भी ये बहुत पैसा दे जाएगा, तब भी आपको ये चालीस पचास साठ परसेंट दे जाएगा। तो ये दोस्तों बेनिफिट होता है। तो थोड़ी सी ही मूवमेंट आ जाए मार्केट में, आधा परसेंट की ही मूवमेंट आ जाए, आपके ऑप्शन डबल हो जाते हैं, कई बार तो तीन चार पाँच छह गुना भी चले जाते हैं, इतनी स्ट्रांग मूवमेंट आती है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर एक कंसोलिडेशन देखो, एक्सपायरी वाले दिन देखो, एक्सपायरी वाले से एक दिन पहले देखो, एट द मनी का ट्रेड लो और कोई भी रेंज ब्रेकआउट होती है ट्रेड लो, स्टॉप लॉस लगाओ और उसको वॉच करो, देखो कि क्या होता है। अब ये जो वीडियो है आपको चीज़ें समझा तो दी, लेकिन डायरेक्ट जाके ट्रेड में मत कूदना, थोड़ी सी इसकी प्रैक्टिस कर लो, पेपर ट्रेड कर लो, कुछ दिन ऑब्जर्व कर लो, उसके बाद कर लेना। फिलहाल दोस्तों यही था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।